हेलो यार दुख की घड़ी तो थोड़ी चल रही है क्योंकि यार the Beastie boy W से कोसों दूर हो चुके हैं और हाई चांसेस है कि अब वो wwe में कभी वापस आने में नहीं वाले। क्यों, क्या, कब, कैसे, जितने भी क्वेश्चन है मन में सब बताने वाला हूँ इस वीडियो में, क्योंकि हमारे सक्षम भाई की तरफ से कमेंट आया था कि जय ब्रो brock lesnar की सारी सिचुएशन क्लियर करो। तो जितना मैं आपको ऊपर ऊपर से समझा सकता हूँ, बिल्कुल डेप्थ में जाए बिना, मैं ट्राई करूंगा पूरा। तो विंस के स्कैंडल्स के बारे में तो आपको पता ही है, 2022 में भी न्यूज सामने आई थी, 2023 में यही सारा सीन चल रहा था, उसके बाद टीकेओ फॉर्म हो गया क्योंकि यूएफसी और wwe मर्ज हो गए, कुछ एंडेवर्स वालों ने wwe को ऑन कर लिया, जिसमें कि विंस वापस से प्रेसिडेंट वाली पोस्ट पे बैठ गए। हमें लगा सारी सिचुएशन क्लियर हो गई, विंस का जो स्कैंडल था वो रफा दफा हो गया होगा, या फिर क्या पता सेटलमेंट हो गई होगी, यार बड़े बड़े लोगों की बड़ी बड़ी बातें। बट कुछ दिनों पहले एक और बहुत ही ज्यादा सीरियस एलिगेशन आता है सामने, जिसमें कि विंस के स्कैंडल की और भी ज्यादा बड़ी बातें बताई जाती हैं कि भाई हमारे विंस दद्दू अपनी कंपनी के किसी एम्प्लॉय को यूज कर रहे थे फॉर फिजिकल प्लेजर्स और उन्हें यूज कर रहे थे एज अ टॉय, मतलब पैसे दे के फेवर्स लेना, एक्सेट्रा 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 चीजें। तो यहाँ तक तो ठीक था, इतना तो हम सबको विश्वास है हमारे विंस दद्दू पे कि वो ऐसे कांड पक्का कर सकते हैं। लेकिन बात तब बिगड़ती है जब इस सारी चीज में brock lesnar को भी इन्वॉल्व कर लिया जाता है, मतलब डायरेक्टली नहीं बट बिना नाम लिए बताया जाता है उन्हीं मोहतरमा की तरफ से जो कि एम्प्लॉय थी एक टाइम पे wwe की, जिनके साथ ये सारी चीजें हुई। फॉर ऑब्वियस रीजंस मैं उनका नाम नहीं लेना चाहूंगा वीडियो में, कि भाई एक ऐसा रेसलर भी है wwe में जो कि यूएफसी में भी काम कर चुका है, वो भी इन सारी चीजों में इन्वॉल्व था। और बताया कुछ ऐसा जाता है कि भाई जुलाई 2021 में wwe उस बंदे को अपनी कंपनी में वापस लाने की कोशिश कर रही थी। तो वैसे तो वो बंदा कोई भी हो सकता है ना, सीएम पंक भी यूएफसी में काम कर चुके हैं, मैट रिडल भी यूएफसी में काम कर चुके हैं, रोंडा राउजी भी यूएफसी में काम कर चुकी हैं, बट हमें पता है कि इनमें से उस टाइम पे कोई भी वापस नहीं आया था। एक ही बंदा था जिसे wwe लाने की कोशिश कर रही थी, जो कि अगस्त 2021 में वापस आया, and he was the beast Brock Lesnar. तो स्पेकुलेशंस कुछ ऐसी बनी कि शायद brock lesnar को पे तो किया गया, ब्रॉक ने ही कहीं बताया था कि भाई मैं तो भाई अपनी तरफ से बिल्कुल रिटायर हो चुका था। 2020 में जब उन्होंने रेसलमेनिया 36 में अपना लास्ट मैच रेसल किया ना, तो ब्रॉक के अकॉर्डिंग, ये मैं आपको वीडियो शॉर्ट्स वगैरह में बता चुका हूँ काफी बार, आपको पता ही होगा, ब्रॉक ने खुद ही बोला था कि भाई उनके लिए तो वो रिटायर ही हो गए थे, क्योंकि भाई मिनेसोटा के एक गैराज में उन्होंने रेसल किया था पहली बार जीरो अटेंडेंस के सामने, और उन्होंने अपना लास्ट मैच रेसलमेनिया के स्टेज पे wwe चैंपियनशिप के लिए रेसल किया, अगेन जहां पे जीरो अटेंडेंस थी। तो उनके लिए तो उनके करियर का पूरा सर्कल ही कंप्लीट हो गया ना, तो उन्होंने खुद को रिटायर समझ लिया। लेकिन उन्होंने बताया कि भाई जब Vince McMahon की उन्हें कॉल आई और उन्हें अच्छे खासे पैसे ऑफर किए गए, तो फिर ब्रॉक ने सोचा कि चलो यार थोड़े से और कमा के आ जाएं, इसलिए ब्रॉक वापस से आए wwe में 2021 में। बट कहानी में है थोड़ा सा ट्विस्ट। स्पेकुलेशंस के अकॉर्डिंग शायद विंस ने जब ब्रॉक को कॉल किया तो ब्रॉक आने के लिए बिल्कुल भी रेडी नहीं थे, और विंस को तो ब्रॉक चाहिए चाहिए भाई वापस से कंपनी में, क्योंकि उस टाइम पे काफी डाउन भी जा रही थी wwe, और दूसरी तरफ वहीं एईडब्ल्यू में सीएम पंक के रिटर्न के रूमर सामने आ रहे थे। तो शायद विंस ने ब्रॉक को पैसों के साथ साथ कुछ और भी ऑफर किया, वो आप समझ ही सकते हो, जिसके चलते ब्रॉक वापस आए। और अगर ये सही बात है तो बहुत ही गलत बात है, because Brock Lesnar is already married to one of the hottest female wrestlers of WWE, जिनका नाम सेबल है, आप सबको पता ही है भाई ब्रॉक ने कैसे उन्हें पटाया था, शादी शुदी कैसे की थी, सेबल ऑलरेडी मैरिड थी, फिर अफेयर वगैरह ये सब आपको तो पता ही है। फिर भी ब्रॉक ने ये सारा सीन किया, तब बहुत ही गलत बात है, ठीक है। खैर मजाक को रखते हैं परे। अब देखो इस सारे चक्करों में जो एलिगेशंस लगे हैं, विंस ने तो अपनी पोजीशन से रिजाइन कर दिया कुछ दिन पहले, वो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वाली पोजीशन से हट गए हैं। और ब्रॉक का हमें कैसे क्लियर हुआ, क्योंकि रॉयल रंबल 2024 में वो डेफिनेटली अपना रिटर्न करने वाले थे, जहां की अब सारी चीजें पता लग गई हैं कि ब्रॉक और डोमिनिक मिस्टीरियो का मैच होने वाला था एलिमिनेशन चेंबर में और ब्रॉक वर्सेस गुंथर का मैच होने वाला था रेसलमेनिया 40 में। बट जब ब्रॉक लेसनर रॉयल रंबल में नहीं आए तो ऑब्वियसली वो बंदा ब्रॉक लेसनर ही है जिसे कि उन मोहतरमा ने पॉइंट आउट किया है। तभी तो wwe वालों ने उन्हें अपनी प्रोग्रामिंग से हटा दिया और जितने भी wwe के प्लान्स थे ब्रॉक लेसनर के लिए अब वो स्क्रैप हो चुके हैं। तो करंट में मेरा ओपिनियन क्या है, तो यार इस पे तो मेरा कोई भी ओपिनियन नहीं है, ठीक है। मानता हूं Vince McMahon की वजह से wwe है, wwe की वजह से हम सब है। मानता हूं Brock Lesnar one of the greatest wrestlers है जिन्होंने आज तक स्टेप इन किया होगा इस इंडस्ट्री में। बट अगर उस लेडी की लगाई गई एलिगेशन में से कुछ भी सच है तो फिर कोई माफी नहीं है। ऑब्वियसली अगर कोई गिल्टी है तो उसे सजा भी मिलनी चाहिए। लेकिन एक स्टेटमेंट जो हम हमेशा सुनते हैं और सही भी एक तरह से, the one is innocent until proven guilty. तो इसमें मैं किसी का पक्ष नहीं लेना चाहूंगा, ना उस लेडी का क्योंकि क्या पता एलिगेशंस गलत लगा रही हो वो, ना ही विंस और ब्रॉक का क्योंकि क्या पता वही गलत हो। और कोर टू कोर बात यह है कि जब तक ब्रॉक लेसनर इन सारे चक्करों से बाहर नहीं आते ना, तब तक वो wwe में अपना रिटर्न कर ही नहीं सकते, क्योंकि wwe को स्पॉन्सरशिप्स नहीं मिलेंगी। wwe एक प्रॉफिटेबल बिजनेस इस टाइम पे, और अगर वो एक ऐसे कंट्रोवर्शियल बंदे को अपनी कंपनी में ऑन टीवी फीचर किए जा रहे हैं तो ऑब्वियसली उनका ही लॉस है और एक ब्रांड इमेज को भी खतरा होता है। तो अब ये नहीं पता कि भाई ये केस कब तक चलने वाला है, कितना लंबा चलेगा। वैसे ही हमने सुना था कि भाई ब्रॉक लेसनर रेसलमेनिया 41 में रिटायर हो जाएंगे, तो सोचो अगर इस केस का रिजल्ट आने में पूरा एक साल ही लग जाता है और Brock Lesnar not guilty prove भी हो जाते हैं, तब भी उनका रिटायरमेंट वाला स्टेज आ ही जाएगा। और अगर वो गिल्टी प्रूव हो जाते हैं फिर तो आप मान के चलो कि भाई वो कभी वापस आने नहीं वाले। समर स्लैम में जो उनका मैच हुआ था कोडी रोड्स के अगेंस्ट, वही उनका फाइनल मैच था। तो आई होप आपको सारी चीजें अब क्लियर हो गई ब्रॉक लेसनर से रिलेटेड। I know यार ये रोड टू रेसलमेनिया काफी खराब जा रही है, बिल्कुल रेसलमेनिया 32 के रोड की तरह जब बहुत सारे सुपरस्टार्स इंजर्ड हो गए थे। इस बार भी इंजरीज बहुत ज्यादा हो रही हैं, बड़े बड़े सुपरस्टार्स फीचर ही नहीं हो पाएंगे। I don't know क्या हो रहा है, बट जो हो रहा है अब यही हो रहा है। बाकी अगर आपने मेरी लास्ट वीडियो नहीं देखी है जिसमें मैंने वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियनशिप वाली पूरी पिक्चर क्लियर की कि क्या होने वाला है, तो ये रही वीडियो यार आपके सामने, इसे जल्दी क्लिक करो और देख लो। बाकी मैं आपसे मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। So until that time, this is Jay signing out.